तो देखो कितनी सुंदर बात इसमें कहिए करे बंदन खुररजेसर लीनी गव माता के चरण की धूल माथे से लगाकर पांच परकम्मा डेली नबेद नेदी कोई कर ले तीन महीने पूरी दुनिया को अपने बस में कर लेगा इस्टान करके गव माता के चरण की रज उठाए माथे से लगावे और उसके वो परकम्मा करे क्या सुन्दर बात लिखाए कपिला गव ने जे करण हिलावे गव माता हमारे उपर अते प्रसन है तो हमारे देख करके अपने कान हिलाएगी लिखाए कि कुत्रे के कान हिलाना ब बहुत ज़्यादा सोवें, बहुत ज़्यादा बढ़िया है, सकल मनोरत सुपल बतावें, गृंत ने कहा है, कि तुम्हारे मन में जो भी कुछ चल रहा है, वो सब पुरा हो जाएगा, कल सही शुरू कर दो, सुबह नाओ, गव माता के चण की दूल माते से लगाओ, पांच परकमा करो, गव माता को पड़ाम करो, और गईया मया तुम्हें देखके, अपने कान पड़ पड़ाना शुरू कर दे, समझे लेना कि अब सब तुम्हारे काम ठीक ठाक होने वाले है, कुत्रे के कान फड़ पड़ाना ठीक नहीं है, आप कहीं जाएं, और कुत्रा कान इलावे तो पानी पिले न, जरूर दई खाले न, ज्यादा नहीं तो गारी पंचर होई जाएगे, कुत्रा का कान फड़ आनंदार है, शंकर जी कहते हैं, हे नंदी तुम बड़े भाग साली हो, तुम ऐसे मा के पुत्र हो, उस मा की कोक धन हो गई तुम्हें जनम देने से, जीवन में तीन चीज चाहिए, तीन के विना आनंद नहीं है, क्या-क्या चाहिए, बच्पन में मा चाहिए, जवानी में महत्मा चाहिए, और बुड़ापे में परमात्मा चाहिए, बच्पन में मा, इवान वस्ता में महत्मा, और अब्रद्धा वस्ता में परमात्मा, बुड़ापे में गुरुओं के पास नहीं जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल दिक्कत नहीं है, आपको मंत्र मिल ग भी नहीं तो पूरानी अड़ी पर कैसे टिकेगा हाँ यदि सरीर काम नहीं करता है तो ज्यादा दूर्दूब मत करो अराम से घर बैठके बजन करो कासी गंगा सिगरे वहीं है फिर और यवान अवस्ता में देड़ महीना कम से कम 45 दिन एक बरस में कम से कम ये तो मैं उनको बोड़ रहा हूँ जिनको बहुत जवाबदारी है अभी घर की उनके लिए डेड़ महीना उनके लिए डेड़ महीना तीर्थ में संतों के पास गुरजनों के पास संसार विश्व दियाले इसमें पढ़ाई करो और ये जरूरी न एक दोड़ दिया नहीं एक हर आगाई देता है मैं तो कथा में हर तीसरे दिन बोलता हूं मैं तो यहां से सो बातें आपको बताउंगा और बिल्कुल ये जरूरी नहीं 해 कि आम मेरी हर बात मने जो मननने लाएक है क्या नहीं मानने लाएगे ये अपने हिर्दे से अंदर से आवाएगे